दोस्तों, भारत की डीआरडीओ और साथ में हमारी एडीए दोनों मिलकर के एक ऐसा कदम उठाने वाली है जिससे कि न केवल भारत को एक और स्टेल्थ ड्रोन मिलेगा, बल्कि इस ड्रोन की मदद से हम भविष्य में एक बड़ा ड्रोन भी यहाँ पर बनाएंगे जिसका इस्तेमाल हमारी तीनों सेनाएं यहाँ पर कर पाएगी। तो जैसा कि डीआरडीओ ने कुछ ही दिन पहले ये बताया है कि हम जिस घातक यानी कि ओरा नाम के ड्रोन के ऊपर काम कर रहे हैं, जो कि बेसिकली एक पंद्रह टन का एक बड़ा ड्रोन होगा, तो उसके प्रोटोटाइप का जो फैब्रिकेशन यानी कि जो निर्माण है वो शुरू कर दिया गया है और दो हज़ार छब्बीस तक ये जो ड्रोन है ये अपनी फर्स्ट फ्लाइट को कंडक्ट कर लेगा। लेकिन इस ड्रोन को बनाने से पहले भारत ने एक फ्लाइंग विंग डिज़ाइन का जो स्विफ्ट टेस्ट बेड है वो यहाँ पर बनाया है, जिसके पहले से ही हम टैक्सी ट्रायल्स और साथ में जो फर्स्ट फ्लाइट है उसको यहाँ पर कंडक्ट कर चुके हैं। लेकिन जैसे ही ये ड्रोन अपने सारे पैरामीटर्स को अचीव कर लेता है तो इसके बाद में डायरेक्टली भारत अपने घातक यूसीएवी को इस्तेमाल करेगा। लेकिन फिर इसके बाद डीआरडीओ के इस स्विफ्ट टेस्ट बेड का क्या होगा, तो इसी के बारे में हमारी एडीए और साथ में डीआरडीओ के द्वारा हमारी सरकार के सामने ये पुश किया गया है कि इस ड्रोन को और ज़्यादा मॉडिफाई करके और इसमें कुछ नए फीचर्स को ऐड करके इसको भी हमें अपनी तीनों सेनाओं के अंदर शामिल करना चाहिए। तो अगर आप स्विफ्ट टेस्ट बेड की बात करते हैं तो इसके अंदर पहले से ही हम कई सेंसर्स और साथ में जो इलेक्ट्रॉनिक्स है उनको लगा करके टेस्ट कर चुके हैं, जिससे कि ये हमारे लिए एक काफ़ी ज़्यादा बेहतर सर्विलांस ड्रोन के तौर पर काम कर सकता है। और ये एक स्टेल्थ डिज़ाइन है जिसके कारण इसको जो रडार है उनसे भी ट्रैक करके मार गिराना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होगा। और जैसा कि ये एक छोटा ड्रोन है तो इसके कारण इसकी जो कॉस्ट है वो भी भारत को काफ़ी ज़्यादा कम पड़ेगी, जिससे कि ये हमारे लिए एक कॉस्ट इफेक्टिव सॉल्यूशन के तौर पर सामने आएगा। और हम इसे पहले से ही बना करके इसके सारे टैक्सी ट्रायल्स और साथ में इसकी फर्स्ट फ्लाइट को कंडक्ट कर चुके हैं, तो इसके कारण इसको तीनों सेनाओं के अंदर शामिल करने में हमें ज़्यादा समय नहीं लगेगा। इसके बाद में इसी को स्केल अप करके भारत एक बड़ा वेरिएंट बनाएगा जो कि लगभग पंद्रह टन के आसपास का होगा और वो भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्टेल्थ होगा। वो इससे भी ज़्यादा स्टेल्थ यहाँ पर रहने वाला है क्योंकि उसके अंदर आप सबको इंटरनल वेपन बे भी देखने को मिलेंगे जो कि लगभग दो टन तक के जो पेलोड्स हैं उनको अपने साथ कैरी करने में कैपेबल होंगे। और साथ ही साथ उन वेपन पेलोड में आप सबको एयर टू एयर मिसाइल्स देखने को मिल जाएगी, डीआरडीओ के जो साव बॉम्ब्स हैं वे भी देखने को मिल जाएंगे। और साथ ही साथ यहाँ पर हम कई सारे नए और साथ में एडवांस वेपन्स को इस नए प्लेटफॉर्म से लॉन्च कर पाएंगे। तो कुल मिलाकर के भारत के पास आने वाले समय में आप सबको तीन फ्लाइंग विंग डिज़ाइन के ड्रोन देखने को मिलेंगे, जिसमें गरुड़ा एरोस्पेस का वज्रा नाम का ड्रोन है, डीआरडीओ का घातक और साथ में स्विफ्ट भी इसी क्लब में शामिल होने वाले हैं। इसके बाद में अब आप सबके मन में एक बड़ा सवाल ये आएगा कि टर्की कैसे अपने ड्रोन्स को इतने ज़्यादा कम समय में तैयार कर लेता है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आप सबको इसके पीछे एक बेसिक सा कारण ये जानना होगा कि चीनी सेना, ईरान की सेना और जो टर्किश आर्म फोर्सेस है तो इनके द्वारा लगभग जो वेपन्स है उनको अनफिनिश्ड फेज में ही अपने बेड़े में इंडक्ट कर लिया जाता है। जैसा कि टर्की की साइड से अपने जो वेपन्स है उनको पीडीआर फेज में ही बनाना शुरू कर दिया जाता है और चाइना की साइड से भी अपने जो वेपन्स है जब तक वे कंप्लीट ना हो तो उससे पहले भी वे अपने जो फाइटर जेट्स है उनको अपने बेड़े में इंडक्ट कर लेते हैं। उसके बाद में जैसे ही ये इनके बेड़े में इंडक्ट हो जाते हैं तो ये इनके अंदर लगातार सुधार करते रहते हैं। जबकि अगर आप भारतीय सेनाओं, यू एस की सेनाओं को देखते हैं तो यहाँ पर जो अप्रोच है वो आप सबको थोड़ी सी डिफरेंट दिखाई देगी। जब तक आपका वेपन एकदम रगड़ मशीन नहीं बन जाता है तब तक इन सेनाओं के द्वारा उस वेपन को एक्सेप्ट नहीं किया जाता है। और आप सब ने मीडिया में भी ये बात काफ़ी कम ही सुनी होगी कि टर्की, ईरान और चाइना की जो सेनाएं हैं इन्होंने किसी वेपन को रिजेक्ट किया हो। ये किसी भी प्रकार के वेपन को कोशिश करते हैं कि जल्द से जल्द अपने बेड़े के अंदर शामिल किया जाए, जिससे कि इनकी जो स्ट्रेंथ है वो बनी रहे और साथ ही साथ आने वाले समय में ये लगातार उसमें सुधार करके उसको एक अच्छा वेपन यहाँ पर बना लेते हैं। लेकिन अब आज की तारीख में भारत ड्रोन्स को लेकर के जिस पोजीशन के ऊपर पहुंच चुका है, जिसमें हमने अपने जो कैट्स वॉरियर है उनका भी फैब्रिकेशन स्टार्ट कर दिया है, जो कि दो हज़ार चौबीस तक आप सबको देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद में हमने अपने घातक यूसीएवी का भी जो प्रोटोटाइप निर्माण है वो शुरू कर दिया। साथ ही साथ हमारे जो फाइटर जेट्स हैं तो उनके भी फैब्रिकेशन का जो काम है वो भारत ने पहले से शुरू कर दिया। तो ऑलमोस्ट भारत आने वाले समय में ड्रोन्स के मामले में एक अच्छी खासी प्रोग्रेस यहाँ पर दिखाने वाला है। तो दोस्तों ओवरऑल इस पूरी न्यूज़ के बाद अब आप सबको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।